फैक्टर होगा डिप्टी सीम भी रखे जाएंगे और सवाल ये भी कि 36 गड़ में सरकार गठन में क्या सोशल इंजिनिरिनिंग का भी असर दिखाई देगा तमाम सवालों के जवाब हम तलाशेंगे लेकिन सबसे पहले इसी से जुड़ी एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं 36 गड़ में 3 दिसंबर को नतीजे आने के बाद से ही इस बात पर बहर जारी है कि विधान सभा की 90 में से 54 सीटे हासिल करने वाली भारती जुनता पार्टी आखर राज की कमान तिस नेता को सौपेगी बीजेपी के कई नेता मान कर चल रहे है कि केंद्री नेत्रत्व किसी नए चेहरों को मुख्यमंत्री बना सकता है बीजेपी के प्रदेश प्रभार योग माथूर चुनाओ के दौरान ही कह चुके हैं कि पार्टी जिसे मुख्यमंत्री बनाएगी उसके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं होगा फिलहाल जो खबर है उसके उताबिक परिवेक्षकों की उपस्थिती में राइपुर में विधायक दल की बैठक में नए मुख्यमंत्री की घोशना की जा सकती है बीजेपी के सूत्रों का कहना है कि मुख्यमंत्री के अलावा इस बार राज में दो डिप्टी सियम भी बनाए जा सकते हैं इस बी 36 गड़ में विधान सभा चुनाओ लड़ने वाले चार सांसदों में से तीन ने लोगसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है इस्तिफा देने वालों में जैश्पूर लोगसभा सीट से सांसद गोम्ती साई ने इस्तिफा दे दिया है गोम्ती साई पत्थल गाओं से विधायक चुनली गई है इसी तरह सरगुजा से सांसद रेणुका सिंग ने भरतपूर सोनहच सीट से जीत के बाद लोग सभा की सदस्यता छोड़ दी है वही बिलास्थपूर से सांसद अरुम साओ ने लोर्मी से विधान सभाचुनाओ जीतने के बाद लोग सभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है हाला कि इस बार दुर्ग सांसद विजय बगेल भी पाटन से भुपेश बगेल के खिलाफ मैदान में थे लेकिन विजय बगेल विधान सभाचुनाओ हार गए हैं इसलिए अब चर्चा बाकी तीन सांसदों की हो रही है जिन में OBC कोटे से हरुन साओ और ST कोटे से रेडुका सिंग का नाम सबसे एहम है राज में OBC वर के नेता बनकर उभरे भुपेश बगेल की मुकाबले के लिए OBC वर की सबसे बड़ी साहु जादी से आने वाले अरुन साओ को जब प्रदेश अध्यक्ष की कमान दी गई थी उस समय से ही ये मान लिया गया था कि राज में बीजेपी की सरकार बनने की स्थिती में अरुन साओ को महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौपी जा सकती है अलकि पार्टी में कुछ ऐसे नामों पर भी चर्चा जारी है जो पहली बार विधायक बने है टीम न्यूज इस्टे असमंजस की स्थिती है कि फाइनल मोहर किस पर लगेगी जरा इस पर हम बातकीत करते हैं क्योंकि इसमें OBC फैक्टर की बात हो रही है उसमें सीधे सीधे आदिवासी फैक्टर की बात हो रही है महिला फैक्टर की भी बात हो रही है तो इन तमाम फैक्टर्स पर कौन खरा उतरता है जरा समझने की कोशिश करते हैं खास मेमानों का पैनल जुड़ गया उनसे तारूफ करा दू और इसके लाबा मेरे साथ वरिष्ट पत्रकार और पॉलिटिकल एनलिस्ट हैं केके शर्मा जी वो भी मौजूद है केके शर्मा सर आपका भी बहुत स्वागत है मैं राडितिक मेमानों के पास जाओं उससे पहले केके शर्मा जी आपी से समझना चाहूंगा कि बड़े फैक्टर्स की बात हो रही है लेकिन हमने इस बीच देखा है कि महिला वोटरों का वर्चस विलगतार बढ़ता जा रहा है उसके लावा हम ये भी देख रहे हैं बीते कुछ चुनाओं में की जो आदिवासी समाज है वो काफी ज़दा जुडाओ कहीं न कहीं बीजेपी की तरफ उसका देखा जा रहा है जुकाओ देखा जा रहा है एंटाक्ट हो रहा है उसके अलावा अपने अपने जो चेहरे हैं उनके दम को उनके दोज़ार चौबीस के हिसाब से फिर को भी देखा जा रहा रहा है कि सभी सीटे कौन जिता करके लाएगा डिजारेबल कौन है यह तूज तमाम फैक्टर से उसमें सबसे बहेतर कौन लेकिन ये जनता के भीज जाने वाले CM है तो इनके लोगपृता कितनी है उनके प्रसासनिक शंता है की नहीं है क्योंकि आपको प्रदेश भर में अधिकारियों पर नियंत्रित करना है और जो आपके घोशना पत्र उनको लागू करना तमाम प्रकार की बाते जो आती है तो य सांसत की सीट वह भी आपको यदि प्राप्त करना है से ग्यारा से ग्यारा तो तमाम इसे पर चर्चा करना पड़ेगा इसके साथी अभी फेक्टर यदि परिणाम के अधार पर देखें तो आधिवासी 30 में से 17 अभी बीजेपी के पास है दो कांग्रेस के पास है और गोड अब स्थिति को देखेंगे इसके साथ ही जो एसी वर्ग की भी बात कर देते हैं जानकारी के लिए के 6 और 4 कांग्रेस के 6 ज्यादा जीत के आए और 4 बीजेपी के 10 में से अब यह स्थिति को यदि देखेंगे तो चमता की दिश्टिक से अरुन साव को निश्चितर उसे ब जिम्मेदारी दी जाएगी एक है दूसरा है जो महिला फेक्टर की बात लगातार चारी महातारी वन्ना नियोजना या राश्तिस्तर पर महिला आरक्षन विदेयर की बात करें तमाम प्रकार के महिलाओं को साधने की जो कोशिस भाजपा कर रही है उस द्रिश्टिस इसे य महिला और आदिवासी है और 36 गड़ में महिला बाल विकास मंतराला समाल चुकी है अब दूसरी चीज़ आती है कि अन्य नाम जैसे आ रहे है अब वरिष्टता की दृष्टी से देखेंगे क्योंकि सीम बनाएंगे तो वरिष्टी ही होगा क्योंकि उसके नीचे जो मंत्री चेंडरी मंत्री रहें अदिवासी चेहरा है लेकिन उनकी दिष्टी से यदि देखें तो पूरे प्रदेश में क्या उनकी लोग्पृता है क्या नीचे लेरी में बनारा साल होगा जिसकी लोग्पृता भी हो जिस तरह से आप बुल्डोजर के आप देख रहे हैं अभी कारवाई सुरू हो गई तो जनता का एक बड़ी अफेक्च्छा है भाजपा से तो उसको कुरा करने के लिए मजबूत तो यह यह तमाम नाम तो आपने के कि शर्मसर ने दे दिया निश्चे तरुप से पूर मंत्री हैं हाँ लगातार से मद्परदेश की समय से मंत्री हो भी है रामिचार नेताम भी है मैं बता रहा हूँ कमाम प्रकार के नाम है तो सभी विश्यों को ध्यान में रखते हैं 36 गड़ के हिट में खनी संपदा से परिकॉन 36 गड़ है आपके और मुला अपनाया जाए एक सीम और दो डेपटी सीम रखे जाए और उसमें सभी चीज सद जाए निश्चित रुप से ये बड़ी बात है यदि आप सर्गुजा को देखिए सर्गुजा में पिछले समय 2018 में एक बात आय थी कि 14 के 14 सीट टीयस के नाम से जीत के लोगों न नाम जादा चल रहा है जब भले ही रेनुकवा सिंग कोरबा लोग सभा छेतर के में जा के चुनाओ लड़ी है भरतपूर सोनाट से लेकिन वो एक सर्गुजा माना जाता है सर्गुजा और रायगार के दोनों सांसत गोंती साहे और रेनुकवा सिंग जीत कि आई है और उस पिशली आपने खुद कहा ना कि टिया सिंग्देव के नाम पर पिशली बार 14 के 14 सीटे उनको दे दी गई थी कॉंग्रस के पास गई लेकिन हमने देखा कि जो अप एक शाय रही होंगी सर्गुजा की शायद वो पूरी नहीं होई क्योंकि उनको लग राता कि हो सकता है कि ह सियम् जो है हमें सियम् मिलने वाला यहां से या उनको लग रहा था कि ठीक हैं उनको 20 साल में तो कम स्यंग्रस के था नहीं हो पाया और कॉंग्रस ने वो कदम नहीं उठाया जिससे निराश हो करके क्या वो पूरी की पूरी सीथे अब बीजेपी को दे दी और वही आप एक्षाइब बीजेपी से हैं निश्ची तुरुस यह एक बड़ा कारण है वहाँ पर क्योंकि टीएज बाबा के चलते हुए वहाँ पर सीम का नाम जो दो खरम चला था अभी भी वहाँ की लोगों की अ करने यदि इस तरह से नाम आते हैं कि जो नाम आप लेग रहें सीनियर का रमन सिंग के जगह में यदि कोई दूसरा नाम आता है जैसे वरिष्टों के अत्रिक में यदि सोसल इंजरिंग की बात होती है तो निश्चित रूप से यदि सरगुजा से कोई सीम बनाया जाता है तो राइपूर विलासपूर दूर्ग संभाग एक बीच का मैदानी लाका करते हैं और दूसरा बस्तर दक्षिन पे कहें तो यहां इससे इंकार नहीं किया जा रहा है डेपटी सीम का फॉर्मूला अपनाया जा सकता है लेकिन विकास मरकाम जी आप तो देखिए बीजेपी कहीं होगी कि इस वर्ग से ही सीम दिया जाएं तो क्या इस पर विचार हो रहा है कि प्रदेश में मुख्यमंत्री कौन बनेगा इसका निर्ने, केंद्री नेटृत्तु तुमारा संसधी बोर्ड यही तैग करेगा और तैग करने की एक प्रवेख्षक आएंगे केंद्री परिवेख्षक आकर विधायक दल की बैठाग लेंगे विधायकों से रायख मारी करेंगगे और उसके बाद भी इस प्रदेश का नित्रित पो कौन करेगा, बुक्समंद्री कौन बनेगा, उसका निर्णे हो पाएगा आज जरूर लोग विन्न तरिकों से बात कर रहे हैं, टिविशेन लों में और बाती जगों पे चार नाम, पांच नाम आ रहे हैं, इसकी तुरूप से सभी योग के नेता हैं, अभी केके शर्मा जी बता रहे थे, भारती जनता पार्टी के इस बार जो चुनाव चिपके आये हैं, उनमें कोई किसी प्रकार्टी कोई कभी नहीं है, प्रशास्तिक शंताओं से भरपूर हैं अब ने, विकास बरगाम यह आपने कहा कि उपर से फैसला होगा, दिल्ली से फैसला होगा, हम देख रहे हैं कि उसको ले करके बात्चीत भी हो रही है, मनतन हो रहा है, परिविक्शक आएंगे, विदायक दल्खी ठीक है, ठीक है, फिस्टम है, लेकिन मैं यह पूछ रहा ह इस बार 29 में हम 17 सीटों पर चुनाव जित के आये हैं और 32 प्रतिसत अबादी हमारी है 67 प्रतिसत धुभाग पर जन्जाती समाज रहता है तो जिसकी तुरूप से मेरी अपिश्या है कि भारती जन्जाती समाज को बौका दे क्योंकि पिशली बाद हम लोगों ने देखा 29 सीटों में से 26 सीटों पर कॉंग्रेस चुनाव जित के आई थी 26 सीट पर कॉंग्रेस चुनाव जित के आई हमारी जन्जाती समाज के लोग जित के आई और तीस समान मिस्कितों से जीत किया है उनके पास 29 जनजाती विधायक थे उसके बाद भी कॉंग्रेस ने किसी अधिवसी नेता के नाम पर कोई विचार दी किया ना तो बुख्यमंत्री के नाम पर विचार किया ना तो उपुख्यमंत्री के नाम पर विचार किया इसलिए के फिजर का हिस्सा हो गड़े कि समाग रहता है उपनी बात रख दीए और आम तोर पर ऐसा होता नहीं है बच करके लोग अपनी बात रखते लेकिन आपने बहुत खुले अंदाज में अपनी बात रख दिया है. लेकिन नीटा लोद्ही जी विकास मरकाम जी हैं कि कैसा डॉक्टर रमन सिंग, रेलुका सिंग, कुई और ने चेहरा, विष्टुदेव साहे, अरुन साव, कौन? दोüstर में पिंग, कौन? इंक आज शएलुका सिंग, इन चेहरा, उन चेहरों को या कुने पृराने लोगों को नहीं बनाया जाएगा, जैसे हमारे रमन र 09 videos by TV track. तो अपने आप में एक यह हैं, तो मेरे खाल से उन लोगों को नहीं बना रहे हैं, और यह अगर बात करते हैं, महिला वंदन की और इस तरिके की, तो शुकर पे, और एक बात पीछ मेडिया में यह भी आई की बीच में, कि हो सकता है, साल दो साल के लिए किसी को बनाए, शुर और यह भी आई की बात करिये, भारती जनता पार्टी का जो भी मुख्यमंत्री होगा, वो पात साल के लिए होगा, हमारे यहां कोई धाइड़े साल वाला कोई फर्दूगा नहीं, वो धाइड़े साल अगर बात होती है, रामिचार नेताम जी की, कि बात होती है, कि बात होती है, विष्टुदे साय जी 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 होती है, लोगों को काम करते हैं नीटा इस तरह के आरोप आपके लिए कही जाती रही है पूस तीजी होई हम उस पर ला जाते हुए मैं आप से इतना जान रहा था कि आप बताईए कि कैसा होना चाहिए मुख्यमंत्री और क्या ये जो दो चार नाम है उनमें से आपको लग रहा है कि बेहतर मुख्यमंत्री होगा क्योंकि आप उन्हें सला भी दे सकती है विकास मरकाम जी को बख्शी के नाते जब इन लोगों ने विक्राओं में चुनाओ लड़ा सारे सांसदों को ये कहके दे दिया जो केंदरी मंत्री है जो सांसद है उनको सबको इन लोगों ने चुनाओ मैदान में सीट बटोरने के इसमें इन लोगों ने लगा दिया आज ये करके 10 सांसोदों को इस्तिफा ले लिया, अब आप देख रहे हैं कि महिला इसकी को बना कर चाहिए, बड़े अच्छी तरीके से अब अबसर्व कर रहे हैं कि बीजेपी में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, लेकिन क्या कॉंग्रेस के सांसत दिपर बेच को चु करके और नीता जी एक मिनट, मैं आपसे बड़ा गंबीर सवाल पूछ रहा था, कि आपने बहुत अच्छे तरीके से स्टडी किया, अभी भी कर रही है, आपकी पक्षी पार्टी क्या कर रही है, बीजेपी में क्या हो रहा है, लेकिन क्या भी लगता नहीं है कि आपको आत मन्थन करना चाहिए, इस वक्कॉंग्रेस को ये देखना चाहिए कि क्या इसे गलती होगी और अभी हम बाचीती कर रहे थे, सरगुजा कि अगर 14 सीटे आपके पास पहले की तरह रह जाती ही, तो कितना नंबर होता, उनन चास नंबर होता, 35 में 14 जोड़ दीजे, 49, पिछल पर और खामियों पर क्या इस वक्त आपको मन्थन नहीं करना चाहिए? अच्छी बात है, आपने तेलंगाना का जिकर कर दिया कि वहाँ पर कुछ परिशानी नहीं और आप नेत्रित्र दे रहे, लेकिन केके शर्मा सर, आकर मैं आप से ही, ठीक है, जल्दी से, विकास्त मरकाम जी, जल्दी से रखे, क्योंकि केके सर से फिर मैं फानल कॉमेंट ल विशे से भटक जाएंगे, लेके शर्मा सर, ये तमाम जो कयास है, इन कयासों को कितना वल मिल रहा है, क्योंकि देखे, विकास्त मरकाम जी ने तो अपनी तरफ से एक्षा भी जाहिर कर दी बड़े खुले तो और पर इस्टी तरफ से वो एस्टी मोर्शा के भाजपा के अध्यक्ष प्रदेशा अध्यक्ष है, तो वो अपनी जिम्मेदारी का निर्वान कर रहा है, विव उनको जिम्मेदारी पाल्टी ने दिये, लेकिन ये राश्टी स्तर पर तय होना है, कि किस धंग से रणिती यहाँ प एक सीट पर ऐसा होता है, कि वहाँ पर इन लोगों को डोपरी अधिवासी को खड़ते हैं, कि अधिवासी चेहरा भी हो सकता है, OBC अरुम साही भी हो सकते हैं, अभी इंतिजार करना पड़ेगा, वाइस्पा में इतने आखानी से कुस्ता हैं, यानि कि उससे पहले सिर्फ इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया देखना होगा कि तीनों ही राज्यों में क्या फैसला लिया जाता है और चेहरा कौन होता है, 36 गर में बहुत से नाम रेस में हैं, जीता कौन है?